दोस्तों, आप सभी का इस कहानी के भाग चार में स्वागत है। प्लीज़ आप लोगों को कहानी अच्छी लगी तो कहानी को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और आप लोगों में से जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए अब चौथा चैप्टर पढ़ती हूँ। मस्ती मजाक बहुत हो गया, अब सीरियस होकर आगे का प्लान बनाओ, उर्वी ने अहाना और अयान से कहा। मैंने सब सोच रखा है कि हमें क्या करना है, बस एक अड़चन है कि उन तक रिश्ता लेकर जाएं कैसे। अहाना बोली, उसमें क्या है, मैं सीधे माँ पापा को कह दूंगा कि मुझे इस लड़की से शादी करनी है, बस हो गया काम। अयान ने चुटकी बजाते हुए कहा, नहीं, लव मैरिज नहीं दिखानी चाहिए ये, लव मैरिज नहीं दिखनी चाहिए ये। उर्वी ने झट से अयान की बात काटते हुए कहा, पर क्यों भाभी, उसमें क्या हर्ज है? अयान ने पूछा। अयान, माँ जी को लव मैरिज पसंद नहीं है। उनके हिसाब से लव मैरिज में उनका लड़का पहले से ही उस लड़की की गिरफ्त में है, तो आधी जंग तो वो लड़की वैसे ही जीत गई। मेरे और आरुष के केस में यही तो हुआ था। माँ जी को शुरू से लगता था कि आरुष मुझे ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं, इसीलिए वो मुझसे खार खाती थी। नहीं, कुछ और सोचना पड़ेगा। ये शादी अरेंज्ड मैरिज लगनी चाहिए जिसमें अयान की सहमति ना हो, पर माँ जी और पिताजी की सहमति हो। उर्वी ने कहा। सब कुछ कुछ देर सब कुछ देर खामोश हो गए। ये सोचने लगे कि आखिर क्या किया जाए। मुझे लगता है कि अंकल को किसी के ज़रिए उनसे अप्रोच करना चाहिए, जैसे हाँ माँ पापा के ज़रिए, कैसा रहेगा? उर्वी ने उत्साहित होते हुए कहा। पर उर्वी, तुम्हारे माँ पापा डिवोर्स की खबर सुनकर वो वैसे ही टूट जाएंगे और फिर जिनकी बेटी उस घर में खुश नहीं रही वो मेरी बेटी के लिए उस घर में बात करेंगे, थोड़ा अटपटा सा नहीं लग रहा? संजीव दीवान सोचते हुए बोले। तभी अहाना बोली, पापा इसका भी उपाय है मेरे पास, सुनिए आप सब ध्यान से कि क्या करना है। अहाना ने आगे का सारा प्लान समझाया। सब उसके प्लान से सहमत थे। अब बस इंतज़ार था मछली को जाल में फंसाने का। हेलो माँ, कैसी हो? मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ। उर्वी ने चहकते हुए अपनी माँ को फ़ोन लगाया। इतने दिनों से तूने फ़ोन नहीं किया उरू, मैं तो घबरा गई थी। सारिका जी की आवाज़ में उर्वी के लिए चिंता स्पष्ट झलक रही थी। माँ थोड़ा बिजी हो गई थी। खैर छोड़ो, पापा कैसे हैं? उर्वी ने अपनी आवाज़ में उभरे दर्द को छिपाते हुए कहा, मस्त हैं छोटे के साथ, उन्हें तो जैसे खिलौना मिल गया है। अब तू बता, तू कब खुशखबरी सुना रही है? सारिका जी चहकते हुए बोली, बस माँ, एक ही डायलॉग बार बार बोलते रहते हो। अच्छा सुनो, पापा कहाँ हैं? दीवान अंकल को उनसे बात करनी है, बहुत ज़रूरी बात है। उर्वी ने मुद्दे पर आते हुए कहा, तू अहाना के यहाँ क्या कर रही? तू आ, तू अहाना के यहाँ है क्या? सारिका जी ने पूछा। हाँ माँ, वो आप फ़ोन दो ना पापा को। सारिका जी ने राजीव जी को फ़ोन थमा दिया।
उर्वी बेटा, कैसी है तू? राजीव जी चहकती आवाज़ सुन राजीव जी की चहकती हुई आवाज़ सुन उर्वी थोड़ा रुआसी सी हो गई। मैं ठीक हूँ पापा, आप कैसे हैं? उर्वी का गला भर आया। इतने दिनों से ना कोई फ़ोन ना मैसेज, सब ठीक है ना गुड़िया? राजीव जी के मुंह से गुड़िया शब्द सुनकर उर्वी का मन किया अभी जाकर उन्हें गले लगाए और सब कुछ बता दे, पर वो ऐसा नहीं करना चाहती थी। उसकी हालत देख संजीव दीवान ने तुरंत उसके हाथों से फ़ोन ले लिया और बोले, बंसल साहब, दीवान बोल रहा हूँ, कैसे हैं आप? पोते की बहुत बहुत मुबारकबाद आपको। अरे दीवान साहब, आप बहुत बहुत धन्यवाद आपका। उर्वी आपके पास आई हुई है। अहाना बिटिया कैसी है? हो गई उसकी पढ़ाई पूरी? राजीव जी अपनी खुशी प्रकट करते हुए बोली, सब बढ़िया से हो गया, अब तो अपनी प्रैक्टिस भी शुरू कर दी अहाना ने। बंसल साहब, बिटिया के बारे में ही बात करनी थी। वो उर्वी की शादी में उसने उसके देवर अयान को देखा था, तो अब उसकी जिद है कि शादी करेगी तो उसी से। आपसे छोटी सी विनती थी, यदि आप उर्वी के ससुराल वालों से एक बार हमारी अहाना के लिए बात कर लेते तो बढ़िया रहता। संजीव दीवान बोले। ये बात सुन संजीव जी कुछ वक्त के लिए खामोश हो गए। अहाना भी उनकी बेटी समान ही तो थी, कैसे उनको उन लालचियों के पल्ले बांध देते। दीवान साहब, अयान बहुत अच्छा लड़का है, इसमें कोई दो राय नहीं है, पर उसके माता पिता सही नहीं हैं, पैसों के लालची लोग हैं, और आप तो खुद इतने संपन्न हो, इतना नाम है आपका, आपसे तो वो बहुत ज़्यादा डिमांड करेंगी। लड़के दोनों अच्छे हैं, पर पता नहीं अपने माता पिता के आगे बोलते नहीं हैं। एक बार और सोच लीजिए, एक ही बिटिया है आपकी। राजीव जी ने संजीव दीवान को समझाते हुए कहा। समझ सकता हूँ, उर्वी ने थोड़ा हिंट तो दिया है, पर क्या करूँ। अहाना को अयान बहुत पसंद आया था। अब आप तो जानते हैं बिटिया को कितनी जिद्दी है, ठान लिया कि शादी अयान से ही करेगी। आप एक बार बस उनके कान में डाल दें तो आभार होगा। संजीव दीवान विनम्रतापूर्वक बोले, अरे आभार कैसा दीवान साहब, चलिए मैं बात करता हूँ। राजीव जी ने ये कहकर फ़ोन रख दिया। क्या कहा अंकल ने, वो मान गए? अहाना ने उत्सुकता से पूछा। मुझे नहीं पता था कि आपको मुझसे शादी करने की इतनी जल्दी है, कितनी एक्साइटेड हैं आप। अयान ने फिर से अहाना को छेड़ते हुए कहा। मुझे तुम्हारी किसी भी बात का जवाब नहीं देना है, मैं जो कुछ कर रही हूँ अपनी दोस्त के लिए कर रही हूँ, समझे मिस्टर? अहाना ने चिढ़ते हुए कहा।
मैं भी यहाँ अपनी भाभी के लिए हूँ, आप में मुझे भी कोई इंटरेस्ट नहीं है। अयान भी कहाँ चुप रहने वाला था। उफ, चुप करो दोनों, बात हो गई है। उन्होंने कहा है कि वो बात करेंगी, पर उर्वी, अगर तुम्हारे सास ससुर ने तुम्हारे और आरुष के डिवोर्स के बारे में बता दिया तो? संजीव दीवान बोले, अंकल, आरुष ने उन्हें मना कर रखा है। मैंने ही आरुष से रिक्वेस्ट की थी कि माँ पापा जब अमेरिका से वापस आएंगे मैं तब उन्हें बताऊंगी। उर्वी ने कहा, चलो ठीक है फिर, अब जो होगा देखा जाएगा। ये कह संजीव दीवान अपने कमरे में चले गए। कैलाश गुप्ता घर पर बैठे आराम से अखबार पढ़ रहे थे। कामनी जी उनके बगल में बैठ फल खा रही थी कि तभी कैलाश जी का फ़ोन बजा। फ़ोन पर राजीव बंसल का नाम देखते ही वो चौंक कर बोली, उर्वी के पिता का फ़ोन आ रहा है भाग्यवान, क्या करूं, उठा लूं कि नहीं? वो हड़बड़ाते हुए बोले, यहाँ फ़ोन क्यों कर रहे हैं वो लोग? चलो अब उठाना तो पड़ेगा ही, पर उर्वी और आरुष के डिवोर्स की बात मत कहना। कामनी जी सेब मुंह में डालते हुए बोली, नमस्ते बंसल साहब। कैलाश जी ने फ़ोन उठाते ही कहा, नमस्ते समधी जी, कैसे हैं आप? राजीव जी ने पूछा। बढ़िया हैं, आप सब आप सब कुशल पूर्वक हैं वहाँ? कैलाश जी ने बात आगे बढ़ाते हुए कहा, जी सब बढ़िया। कैलाश जी, दरअसल आपसे एक ज़रूरी बात करनी थी। हाँ जी कहिए, क्या बात करनी है आपको? कैलाश जी ने फ़ोन को स्पीकर पर करते हुए कहा। राजीव जी की आवाज़ में हिचकिचाहट और घबराहट स्पष्ट झलक रही थी, पर बात उन्हें करनी ही थी। ऐसा है गुप्ता जी, आरुष और उर्वी की शादी में उसकी बचपन की सहेली अहाना भी आई थी। आपने आपने दीवान इंडस्ट्रीज़ का नाम तो सुना होगा। दीवान इंडस्ट्रीज़, हाँ सुना है। उसके मालिक संजीव दीवान आए दिन अखबारों में छाए रहते हैं। कैलाश जी बोले, जी अहाना उनकी बेटी है, चूँकि उर्वी की बचपन की सहेली है इसीलिए उसके पिता से हमारे ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं, तो उन्होंने आज मुझे फ़ोन किया था। वो आपके बेटे अयान से अपनी बेटी अहाना की शादी करना चाहते हैं। राजीव जी बोले। ये सुनते ही कामनी जी के कान खड़े हो गए, उनकी आंखों में चमक आ गई। उन्होंने आश्चर्य से कैलाश जी को देखा और इशारे से आगे बात करने को कहा, पर कैलाश जी कुछ कुछ बोल ही नहीं पा रहे थे, तो कामनी जी ने खुद ही कमान संभाल ली। नमस्ते भाई साहब, ये संजीव दीवान हमारे लल्ला में क्यों दिलचस्पी दिखा रहे हैं? राजीव जी को एक पल के लिए बहुत गुस्सा आया। ना हाल चाल पूछा, ना पोता होने की बधाई दी, बस सीधा अपने मुद्दे की बात पर आ गई। फिर उन्होंने अपने दिमाग में आए ख्यालों को झटकते हुए कहा, बहन जी, अहाना ने अयान को शादी में देखा था, उसे वो बहुत पसंद आया, अब जब दीवान साहब उसकी शादी के लिए रिश्ते ढूंढ रहे थे तो उसने अपनी इच्छा प्रकट की। अब इकलौती बेटी है वो दीवान साहब की, उसकी हर बात मानते हैं वो, इसीलिए उन्होंने मुझसे गुजारिश की कि मैं आपके और उनके मध्य सेतु का कार्य करूं, तो यदि आप लोगों को ठीक लगे तो एक बार वो मिलना चाह रहे थे। कामनी जी की आंखों के आगे पैसों की गड्डियां नाचने लगी। उन्होंने तुरंत हाँ कर दी। इस पर राजीव जी ने कहा, एक बार अयान से पूछ लेते हैं आप लोग, वो भी राजी होना चाहिए ना। वो हमारा आज्ञाकारी बेटा है भाई साहब, जैसा हम कहेंगे वैसा ही करेगा। आप बस ये बताइए कि कहाँ मिलना है उनसे। कामनी जी की आवाज़ में अचानक बदलाव आ गया, विनम्रता छोड़ अहंकार आ गया। खैर, इसकी तो बंसल परिवार को आदत हो गई थी, वो आपको खुद फ़ोन करेंगे और सब तय कर लेंगे। अच्छा जी, रखता हूँ। ये कहकर राजीव जी ने फ़ोन रख दिया। सुनो जी, कामनी जी ने चहकते हुए कहा, हमारे तो भाग्य खुल गए, इतना बड़ा परिवार हमारे बेटे से अपनी बेटी की शादी करना चाहता है। आह, भगवान के घर देर है अंधेर नहीं। अरे भाग्यवान, इतना खुश मत हो, तुम्हारे लाडले ने मना कर दिया तो। वैसे भी तुम्हारी बात कम ही सुनता है वो। कैलाश जी ने कामनी जी का सारा उत्साह ठंडा करते हुए कहा, कैसे नहीं मानेगा, मैं इतना सुनहरा मौका हाथ से कैसे जाने दूंगी, उसको मना कर ही दम लूँगी। कामनी जी ने भी ऐलान कर दिया। अब इंतज़ार था अयान के घर वापस आने का। रात को खाना खाते समय घर में बहुत खामोशी थी। कैलाश जी और कामनी जी खाना खाते समय एक दूसरे को देखकर इशारे कर रहे थे। अयान ये सब देख रहा था और मन ही मन मुस्कुरा रहा था। इंसान कितना लालची भेड़िया है, ये उसने आज देख लिया था। अयान, आगे क्या सोचा है बेटा? कैलाश जी ने बात शुरू करते हुए कहा। आगे क्या सोचना है? अयान ने बेरुखी से जवाब दिया। मतलब अब अच्छी नौकरी मिल गई है तो सेटल होने के बारे में क्या सोचा है? कैलाश जी बात करने की भरकस कोशिश कर रहे थे। तो अभी मैं अनसेटल हूँ क्या? अयान ने भी चौक मार अयान ने भी चौका मारते हुए कहा, अरे मेरा वो मतलब नहीं था। मैं कैलाश जी ने बेबसी से कामनी जी की तरफ देखा। कामनी जी ने गुस्से से अपनी गर्दन झटकी और कहा, शादी का क्या प्लान है, कुछ सोचा है? अयान ने मुंह बिगाड़ते हुए कहा, खाने में आज नमक कुछ ज़्यादा ही हो गया है माँ, आपको नहीं लगता? नमक को छोड़ मुद्दे की बात पर आ। कामनी जी ने थाली को खिसकाते हुए कहा, तो आइए आप लोग मुद्दे की बात पर, घुमा फिरा कर बात मत करिए। अयान ने अपना मुंह पोंछते हुए कहा, आज बंसल साहब का फ़ोन आया था, वो कामनी जी बोल रही थी कि अयान झट से बोला, कौन बंसल साहब? उर्वी के पिता और कौन?
कामनी जी ने चिढ़ते हुए कहा, ओह, कैसे हैं अंकल आंटी? वहाँ सब ठीक है? वापस कब आ रहे हैं? अयान ने प्रश्नों की झड़ी लगा दी। अब कामनी जी के सब्र का बांध टूट चुका था। वो तिलमिलाती हुई बोली, कैसे हो, कैसे हैं, क्या हैं, कब आ रहे हैं, ये सब छोड़। उन्होंने बताया कि दीवान इंडस्ट्रीज के मालिक की इकलौती बेटी अहाना तुझसे शादी करना चाहती हैं, हमने हाँ कर दी है। अब पता, अब बता कब मिलना है? जब सब तय कर दिया खुद से तो कब मिलना है, ये भी तय कर लेते। अयान ने गुस्से से उन्हें देखते हुए कहा, मुझसे पूछना, मेरी पसंद नापसंद जानना ज़रूरी नहीं समझा आपने। मैं अभी शादी नहीं करना चाहता, इस बात से तो आप दोनों अवगत थे, फिर क्यों तय की बात? मुझे नहीं मिलना किसी भी लड़की से। ये कहकर अयान उठने लगा। बेटा, कभी तो शादी करनी ही है, और फिर दीवान इंडस्ट्रीज़ के मालिक की बेटी से शादी हो रही है, सोच कितना फ़ायदा होगा हमें। कैलाश जी बोले, फ़ायदा नुकसान बस इसके आगे कुछ और नहीं सोचते ना आप लोग। अयान की आवाज़ में तलखी थी। अयान, मैंने जो कह दिया वही आखिरी फैसला है, ये तू जानता है, वरना अंजाम अच्छा नहीं होगा। कामनी जी की आंखों में कुछ ऐसे राज थे जो कैलाश जी को कभी समझ नहीं आते थे, पर अयान उनकी ये बात सुनकर पसीने से भीग गया और धीमे स्वर में बोला, जैसा आपको ठीक लगे करिए, बस मुझे समय और तारीख बता दीजिए, मैं हाजिर हो जाऊंगा। ये कहकर अयान अपने कमरे में चला गया और कैलाश जी सोचते रहे कि आखिर ऐसा क्या करती, आखिर ऐसा क्या कहती है कामनी कि दोनों बेटे चुपचाप उसकी बात मान लेते हैं। फ़ोन की घंटी बजती है। कामनी जी के दिल की धड़कनें बढ़ जाती हैं। पिछले दो दिनों से वो संजीव दीवान के फ़ोन का इंतज़ार कर रही थी। आखिरकार अब उनके माला माल होने के सपने साकार जो होने वाले थे। उन्होंने बहुत उम्मीदों से फ़ोन उठाया। जी नमस्ते, मैं संजीव दीवान बोल रहा हूँ। उर्वी के पिताजी ने आपसे बात की होगी हमारे बारे में, संजीव दीवान ने कहा। कामिनी जी किसी छोटे बच्चे की तरह उछलते हुए बोली, हाँ जी, की थी बात। कैसे हैं आप भाई साहब? अयान अपने कमरे में से सारा नज़ारा देख रहा था अपने मतलब के लिए। उसकी माँ ने कैसे एक पल में ही अहाना के पिता को भाई साहब का दर्जा दे दिया, एक रिश्ता कायम कर लिया। उनकी घटिया सोच पर अयान क्षुब्ध था। बहन जी, मेरी बेटी अहाना को आपका बेटा अयान बहुत पसंद है। मेरी बेटी की पसंद मेरी पसंद है। अब दीवान इंडस्ट्रीज़ की मालकिन तो वही है ना, तो उसकी बात को मैं कैसे इनकार कर सकता हूँ। तो हम आपके घर आना चाहते थे, आपके बेटे से मिलने। यदि आपको ये रिश्ता मंजूर हो तो क्या हम आ सकते हैं? संजीव दीवान ने वैसे ही बोला जैसे अहाना ने उन्हें समझाया था।
ये तो हमारा सौभाग्य है भाई साहब, आप जब चाहें पधार सकते हैं। वैसे मैं तो कहती हूँ कि आप कष्ट क्यों कर रहे हैं, हम ही आ जाते हैं। कामनी जी की आंखों की चमक देखने लायक थी। जी नहीं, आएंगे तो हम ही। अरे जिस घर में हमारी रानी बिटिया रहेगी वो घर कैसा है ये भी तो देखना पड़ेगा ना। तो तय रहा, हम कल बारह बजे आ रहे हैं। धन्यवाद बहन जी, नमस्ते। ये कहकर संजीव दीवान ने फ़ोन कट कर दिया। कामनी जी की आलीशान बंगला देखने की दिल की ख्वाहिश अधूरी रह गई, पर वो खुश थी क्योंकि इतने बड़े घराने की लड़की उनकी बहू बनने वाली थी। सोसाइटी और सहेलियों के बीच उनकी नाक शूर्पणखा से भी ज़्यादा लंबी जो होने वाली थी। अब ये लंबी नाक कटेगी या बचेगी ये तो वक्त ही बताएगा। आखिरकार वो दिन भी आ गया। बारह बजते ही एक लंबी सी मर्सिडीज कार कामनी निवास के आगे खड़ी थी। खिड़की से झांकती कामनी जी की आंखें खुली की खुली रह गई और उन खुली आंखों में मर्सिडीज़ में बैठने के सपने तैरने लगे। आइए भाई साहब, घर ढूंढने में कोई तकलीफ़ तो नहीं हुई? कामनी जी ने संजीव दीवान का स्वागत करते हुए कहा। ज़्यादा नहीं, अब गली मोहल्ले में रहने की आदत तो है नहीं हमें, लेकिन इसीलिए थोड़ी बहुत तकलीफ़ तो हुई। संजीव दीवान अपने महंगे सूट को थोड़ा झाड़ते हुए बोले और सोफे पर विराजमान हो गए। माफ़ कीजिएगा दीवान साहब, आपको तकलीफ़ उठानी पड़ी, तभी कामनी ने कहा था कि हम आ जाते। कैलाश जी बोले, गुप्ता जी हमें भी तो देखना था कि हमारी बिटिया किस घर में रहने वाली है। ओह, बहुत गर्मी है आपके घर में, एयर कंडीशन नहीं लगा रखा है क्या? संजीव दीवान ने ड्रामा शुरू करते हुए कहा। जी है, पर कमरे में है, वो हॉल में बैठा वो हॉल में कौन बैठता है, तो हमने कमरों में लगवा रखा है। कामनी जी ने सफाई देते हुए कहा। संजीव दीवान ने अपनी असिस्टेंट को इशारा किया और कहा, लिस्ट में सबसे पहले एयर कंडीशन लिखिए। फिर वो कामनी जी और कैलाश जी की तरफ मुड़े और बोले, देखिए बुरा ना माने, मेरी बिटिया को ऐशो आराम में रखा है मैंने, इसीलिए इस घर को भी मैं उसके हिसाब से बदलना चाहूँगा। बिना मांगे मोती मिल जाए तो और क्या चाहिए। कामनी जी की खुशी का ठिकाना ना था। दहेज में बिना मांगे ही इतना कुछ आने वाला है। संज जीवन सफल हो गया अब तो। वैसे तो हमारे घर में किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है भाई साहब, पर फिर भी यदि आप अपनी इच्छा से बदलाव करना चाहें तो कर सकते हैं। कामनी जी ने अपनी उत्सुकता को छिपाते हुए कहा, आयान कहाँ है? हम पहले उससे मिलना चाहते हैं।
संजीव दीवान अपना रोब झाड़ते हुए बोले, जी अभी बुला कर लाती हूँ। ये कहकर कामनी जी उठकर अयान के कमरे की तरफ बढ़ गई। चल बेटा, दीवान साहब आ गए हैं, मिल ले आकर। वो अयान के कमरे में पहुंचकर बोली। अयान अभी भी अपने घर के कपड़ों में बैठा था। ये देखते ही कामनी जी का पारा चढ़ गया। कपड़े भी नहीं बदले अब तक। हे भगवान, सारा काम मुझे ही करना पड़ता है इसका। चल उठ, ये सूट पहनकर जल्दी नीचे आ जा। कामनी जी ने अलमारी खोल एक बढ़िया सूट अयान को थमाते हुए कहा। तैयार होते हुए अयान की हंसी नहीं रुक रही थी। वो वीडियो कॉल पर उर्वी से बातें करते हुए बोला, भाभी ऐसी फीलिंग आ रही है कि जैसे मैं लड़की हूँ और लड़की वाले मुझे देखने आए हुए हैं। बस माँ मुझे चाय की ट्रे ले जाने को ना कह दे। अयान के ये बोलते ही उर्वी भी ज़ोर से हंस पड़ी। अयान तैयार हो नीचे आया और संजीव दीवान के पैर छू उनके साथ सोफे पे बैठ गया। संजीव दीवान ने अयान की जॉब, इनकम, पोस्ट के बारे में सारी जानकारी ली। बहुत इंटेलिजेंट हो तुम अयान। ऐसा है कि शादी के बाद मेरे बिजनेस में तुम मेरा साथ दोगे। अब अहाना को तो शौक नहीं, तो फिर तुम ही तो हो जो मेरे बिजनेस को आगे बढ़ाओगे। संजीव दीवान बोले, अंकल सॉरी, पर मैं अपने आप अपनी पर मैं अपने आप अपनी मंजिल हासिल करना चाहता हूँ। मुझे सीढ़ी की ज़रूरत नहीं है। पर अयान, तुम मेरे होने वाले दामाद हो, सब तुम्हारा ही तो है। संजीव दीवान ने चौंकते हुए कहा और कामनी जी और कैलाश जी की तरफ देखा। ये आजकल के बच्चे ऐसे ही हैं दीवान साहब, आप चिंता ना करें, अयान आपका ही बिजनेस संभालेगा। एक बार शादी हो जाए सब समझ आ जाएगा इसे। कैलाश जी हाथ में आई सोने की मुर्गी को कैसे जाने दे सकते थे। ये बात छोड़िए, कैलाश जी बोले, आपकी बिटिया कहाँ है? हम भी मिलना चाह रहे थे। कामनी जी बोली, बस बहन जी आती होगी, हवा का झोंका है वो तो, जहाँ जाती है मौसम ही बदल जाता है। संजीव दीवान अहाना के तारीफ़ों के पुल बांध रहे थे। अयान ये सुनते ही मन में मन ही मन मुस्कुरा उठा और बड़बड़ाते हुए बोला, हवा का झोंका नहीं, तूफान है, तूफान भी कम है, सुनामी है, और ये सुनामी तुम्हारी नैया डुबो देगा। मातेश्वरी। अहाना अपने कोट की ड्रेस में फ़ोन पर बात करते हुए तेज़ी से अंदर आई। अरे उसके सास ससुर को मैंने बीस साल के लिए जेल की हवा ना खिला दी तो मेरा नाम अहाना दीवान नहीं। मुझे ऐसे लोगों से सख्त सख्त नफ़रत है जो अपनी भोली भाली बहुओं पर जुल्म करते हैं, उन्हें प्रताड़ित करते हैं। कानून मेरे हाथ में होता तो मैं तो ऐसे लोगों को फांसी पर लटका देती। अहाना ये सब बोल रही थी तो कामनी जी कुछ पल के लिए अंदर तक कांप गई। उन्हें ऐसा लगा कि जैसे अहाना उनके लिए बोल रही हो।
अयान अपनी माँ के चेहरे के भाव देख मन ही मन मुस्कुरा रहा था। उसकी भाभी के साथ किया अन्याय उसकी माँ के चेहरे पे साफ दिखाई दे रहा था। अहाना ने बात खत्म कर सबसे पहले अपने पिता संजीव दीवान को गले लगाया, फिर कामनी जी और कैलाश जी को नमस्ते करके बैठ गई। बहुत ही सुंदर और प्यारी बच्ची है आपकी भाई साहब, कामनी जी ने अहाना की तरफ मुस्कुरा कर देखते हुए कहा। आना अहाना ने भी एक फीकी सी मुस्कान बिखेरते हुए कहा, थैंक्स. और फिर संजीव दीवान की तरफ रुख करके बोली, पापा आपने कर ली सब बातें, आपका इंतज़ार था बिटिया, अब करते हैं बात। संजीव दीवान बोली, देखिए गुप्ता जी, अहाना को अयान पसंद है और मुझे भी पसंद है। जैसा मैंने पहले कहा कि अयान को मैं अपना बिजनेस सौंप दूंगा, मेरे बाद सब कुछ इन्हीं का तो है। अहाना की मर्जी है कि शादी कोर्ट मैरिज हो, इसे सोसागिरी पसंद नहीं है। बस अयान की तरफ से आप लोग और उसका भाई और हमारी तरफ से बस मैं और इसकी सहेली। ये सुनते ही कामनी जी के चेहरे की रौनक उड़ गई। कहाँ वो डेस्टिनेशन वेडिंग के सपने देख रही थी और कहाँ कोर्ट मैरिज। ऐसा कैसे हो सकता है भाई साहब, कोर्ट मैरिज, रिश्तेदारी में हमारी नाक कट जाएगी, सब क्या सोचेंगे। कामनी जी ने अपनी सहमति जताते हुए कहा। तभी अहाना बोली, माफ़ कीजिए मैं यूँ बीच में बोल रही हूँ, पर मेरे लिए मैरिज एक बहुत पर्सनल मैटर है और मैं इसे पर्सनल ही रखना चाहती हूँ। वैसे भी हमारे ज़्यादा रिश्तेदार नहीं हैं और जो हैं वो सब विदोस विदेशों में रहते हैं, तो उन्हें यहाँ शादी में बुलाने का कोई मतलब नहीं है। तो एक काम करते हैं, आप शादी के बाद अपने रिश्तेदारों के लिए एक रिसेप्शन रख लीजिएगा, इस तरह कोई बुरा भी नहीं मानेगा। अरे वाह, बहुत बढ़िया कहा बेटा, यही ठीक रहेगा। गुप्ता जी संजीव दीवान जी बोले, यही ठीक रहेगा गुप्ता जी। संजीव दीवान बोले, हाँ यही सही है, ठीक है ना कामिनी? कैलाश जी हिचकिचाते हुए बोले। सबकी सहमति के बाद कामनी जी और क्या बोलती, फिर भी उन्होंने आखिरी दांव चलते हुए अयान से पूछा, अयान तू क्या चाहता है बेटा? तुझे भी तो अपने दोस्तों को शादी में बुलाने की इच्छा होगी ना बेटा? उन्हें तो मैं अलग से पार्टी दे दूंगा, उनकी चिंता मत करें आप, मुझे कोर्ट मैरिज से कोई एतराज़ नहीं है। अयान ने कहा, चलो भाई तय हो गया, तो दो हफ्ते बाद का शुभ मुहूर्त भी निकलवा लिया है हमने गुप्ता जी, बहुत बढ़िया दिन है, उसी दिन शादी कर लेते हैं। संजीव दीवान बोले। कामनी जी के अरमानों पर पानी फिर चुका था, पर गणित में वो कमज़ोर बिल्कुल नहीं थी। उन्होंने अनुमान लगा लिया था कि अहाना बहू बनकर घर में आएगी तो क्या क्या अपने साथ लाएगी, तो सौदा तो बुरा नहीं था, इसीलिए उन्होंने संजीव दीवान की सभी बातें सहर्ष स्वीकार कर ली।
अयान बेटा, अहाना को अपना घर तो दिखाओ, आखिरकार दो हफ्ते बाद इस घर में हमेशा के लिए आना जो है। जाओ बेटा, सारा घर घूम लो और देख लो, तुम्हें जहाँ जहाँ जो बदलाव करने हैं नोट कर लो, तुम्हारे पापा करवा देंगे। क्यों भाई साहब, ठीक कहा ना मैंने? कामनी जी ने ललचाई नज़रों से संजीव दीवान को देखते हुए कहा। बिल्कुल, जाओ बेटा, देख लो घर, संजीव दीवान बोले और अहाना और आयान बेमन से उठे और चल पड़े। ये किचन है, ये फ्रिज, ये माइक्रोवेव, ये गैस, अयान ने बोलना शुरू किया। आंखें हैं मेरे पास, दिख रहा है मुझे भी सब। वैसे किचन तो बहुत बढ़िया है, ज़रूरत का सारा सामान है यहाँ, और वो भी बढ़िया कंपनी का, बस सफाई सॉरी पर ढंग से नहीं हुई है। अहाना ने मुआयना करते हुए कहा। सब भाभी की मेहनत है, काफ़ी सामान तो उनके घर से आया था शादी पर, काफ़ी उन्होंने ख़रीदा था। माँ को किचन संभालने की आदत कहाँ है जो सफाई रखेंगी। वो तो कभी बाई साफ़ कर जाती हैं, कभी थोड़ा बहुत समय मिलता है तो मैं साफ़ कर देता हूँ, अयान ने फ्रिज से जूस का डिब्बा निकालते हुए कहा। फिर उसने पांच गिलास निकाल उसमें जूस डाले और कुछ थालियों में बिस्कुट, नमकीन इत्यादि रख दिए। लालच बहुत बुरी चीज़ है मिस दीवान। अब देखिए ना, माँ की आंखों पे लालच का ऐसा पर्दा पड़ा हुआ है कि मेहमानों की आवभगत करना भी याद नहीं रहा उन्हें। आइए पहले कुछ खा लीजिए, फिर आपको ऊपर अपना कमरा दिखा दूंगा, अयान ने सारा सामान एक बड़ी सी ट्रे में रखते हुए कहा। नहीं it's okay, मुझे आपका कमरा नहीं देखना, जैसा है चलेगा। ये कहकर अहाना बाहर बैठक की ओर चल पड़ी। सबने नाश्ता प्रारंभ किया। कैलाश जी कुछ चुप से थे, वो संजीव दीवान से कुछ पूछना चाहते थे पर कामनी जी के डर से पूछ नहीं पा रहे थे। नाश्ते के बाद सबने अगले हफ्ते का प्लान डिसाइड किया और संजीव दीवान अहाना के साथ घर वापस आ गए। छोटे, कहाँ है तू? आरुष की आवाज़ सुन आरुष की आवाज़ सुन आयान अपने कमरे से भागता हुआ नीचे आया और एक छोटे बच्चे की भांति आरुष के गले लग गया। शादी के बाद तेरी विदाई नहीं हो रही पगले, रो क्यों रहा है? आरुष ने उससे पूछा। तभी कामनी जी निकल कर आई और बोली, कैसा है लल्ला, कामकाज ठीक चल रहा है? आरुष ने बिना उन्हें देखे बोला, सब ठीक है, और ऊपर अपने कमरे में चला गया। कामनी जी उसके इस बर्ताव से रुष्ट थी, पर वो किसी प्रकार का हंगामा नहीं चाहती थी, इसीलिए चुप कर गई। सगाई वाले दिन सब तैयार होकर संजीव दीवान के घर पहुँचे। आलीशान कोठी देख कामनी जी के तो होश ही उड़ गए। कोठी में कदम रखते ही वो बाग बाग हो उठी। इतनी खूबसूरत सी सजी कोठी उन्होंने आज तक नहीं देखी थी। चारों तरफ नौकर चाकर घूम रहे थे। बैठक इतनी भव्य और बड़ी थी जिसमें उनका पूरा घर समा जाए। कैलाश जी भी कोठी की चकाचौंध देख उत्साहित थे, परंतु साथ ही उनके मन में उठ रहा प्रश्न और अधिक गहरा होता जा रहा था। सबके अंदर आते ही संजीव दीवान स्वयं आए स्वागत के लिए। उन्होंने आदरपूर्वक सबको बैठक में बिठाया। फिर सभी नौकर एक के बाद एक कभी जूस तो कभी मिठाई और नाश्ता लाते ही जा रहे थे। आरुष ने अयान से फुसफुसाते हुए कहा, छोटे, तुझे बलि का बकरा बनने की ज़रूरत नहीं है। मैं जानता हूँ कि तू ये शादी अपनी मर्जी से नहीं कर रहा। अभी भी वक्त है, मना कर दे, क्यों ज़िंदगी बर्बाद कर रहा है? अयान ने केवल दो शब्द बोले जिसे सुन आरुष खामोश हो गया। भाई, लव मैरिज कर कौन सी आपकी ज़िंदगी आबाद हो गई? भाई साहब, घर तो बहुत आलीशान है, काफ़ी बड़ा होगा ना? कामिनी जी ने पूछा। धन्यवाद बहन जी। अरे आप लोग घर देखना चाहें तो देख सकते हैं, संजीव दीवान बोले। अंधे को क्या चाहिए, दो आंखें। संजीव दीवान ने तो कामिनी जी के मन की बात बोल दी थी। कामिनी जी हंसते हुए उठी और बोली, हाँ हाँ, अब आए हैं तो देख ही लेते हैं। चलिए ना कैलाश जी। भाग्यवान, क्या देखना है, बैठ जाओ। कैलाश जी हिचकिचाते हुए बोले, आपको नहीं देखना तो ना सही, मुझे तो देखना है। ये कह कामिनी जी संजीव दीवान की एक नौकरानी के साथ चली गई। मौका देख कैलाश जी ने संजीव दीवान के पास बैठ धीरे से पूछा, दीवान साहब, एक बात थी मन में, आपकी आज्ञा हो तो पूछ लूँ। बिल्कुल पूछें, क्या पूछना चाहते हैं? बुरा मत मानिएगा, आप इतने बड़े आदमी हैं, हम तो आपके सामने कुछ भी नहीं हैं, फिर भी आप हमसे रिश्ता जोड़ रहे हैं, ये जानते हुए कि उर्वी और आरुष का डिवोर्स हो चुका है और उर्वी तो अहाना बिटिया की बहुत अच्छी सहेली है, ये सब समझ में नहीं आ रहा। संजीव दीवान थोड़ा चौंक गए। उन्हें इस तरह के किसी प्रश्न की ना तो उम्मीद थी और ना ही उन्होंने तैयारी की थी। फिर भी अपनी बेचैनी को छिपाते हुए चेहरे पर एक मुस्कान लाते हुए वो बोले, गुप्ता जी, अहाना मेरी ज़िंदगी है। मैंने आज तक उसे किसी भी बात के लिए ना नहीं कहा। हाँ, जब उसने अपनी इच्छा जाहिर की तो मैं भी थोड़ा असमंजस में पड़ गया था, पर फिर उर्वी बिटिया से बात हुई, उसने अयान की इतनी तारीफ़ करी कि मेरे मन को तसल्ली मिल गई। देखिए, आरुष और उर्वी के बीच क्या हुआ ये मुझे सही से नहीं पता और ना ही उर्वी ने बताया, पर उसने हमेशा आपके परिवार की तारीफ़ ही की है, तो अपनी बिटिया की तरफ से बेफिक्र हो सकता हूँ ना अब मैं।
बिल्कुल निश्चिंत रहें आप दीवान साहब, कैलाश जी ने तुरंत कहा। तभी कामनी जी भी वहाँ आ गई। उनकी आंखें बता रही थी कि वो दीवान मेंशन का वैभव देख कितनी उत्साहित थी। घर पहुंचकर सबको अपने नए रुतबे के बारे में बताने का उनका मन हिचकोले खा रहा था। संजीव दीवान ने सबको दूसरी बैठक में आने का न्योता दिया। उस बैठक को चारों तरफ से फूलों से सजाया हुआ था। बैठक के बिल्कुल साथ ही एक खूबसूरत सा बगीचा था जहां फाउंटेन चल रहा था। कामनी जी ने उत्सुकता बस कैलाश जी का चुपके से हाथ थामते हुए कहा, किस्मत चमकने वाली है कैलाश जी। तभी उर्वी अहाना को लेकर आई। अहाना नीले रंग के सलवार सूट में आज अलग लग रही थी। वो खूबसूरत सा सूट उसकी सुंदरता में चार चांद लगा रहा था। अयान ने अहाना को देखा तो कुछ पल के लिए मंत्रमुग्ध तो हो मंत्रमुग्ध हो देखता ही रहा, पर फिर उसने अपने विचारों को झकझोरा और सिर्फ प्लान पर फोकस किया। उर्वी ने इशारे से कामनी जी और कैलाश जी को प्रणाम किया। कोई और अवसर या जगह होती तो कामनी जी उर्वी के इस आदर का कभी जवाब न देती, पर संजीव दीवान के सामने अपनी नाक ऊंची रखने के लिए वो उर्वी के पास गई और आंखों में मगरमच्छ के आंसू लाते हुए बोली, जीती रहे बिटिया, कैसी है तू? उर्वी ने धीमे स्वर में कहा, जी बढ़िया, और एक नज़र आरुष की तरफ देखा। आरुष की आंखों में तड़प और मायूसी दोनों ही झलक रहे थे। ये देख उर्वी कुछ परेशान सी हो गई। उसकी असहजता साफ उसकी आंखों में दिख रही थी, जिसे अयान ने पढ़ लिया और इशारे से उसे मुस्कुराने को कहा। सगाई की रस्म शुरू हुई। अयान और अहाना ने एक दूसरे को अंगूठी पहनाई। अयान के हाथ में डायमंड की अंगूठी देख कामनी जी का दिल छलांगे लगाने लगा। अंगूठी पहनाने की रस्म के बाद कामनी जी ने अहाना की गोद में एक गले का सेट का डिब्बा, एक जोड़ी साड़ी और कुछ श्रृंगार का सामान रखा। गले का सेट देख आरुष तिलमिला गया, क्योंकि ये सेट उर्वी का था, जिसे कामनी जी ने अपने पास रख लिया था। आरुष की आंखों में खून उतर आया था, पर उसने अपने आप को संभाला और फ़ोन पर बात करने का बहाना कर वहाँ से बाहर चला गया। उर्वी भी कुछ बहाना बना आरुष के पीछे चली गई, जैसे कि प्लान किया था। संजीव दीवान ने अयान के साथ साथ कामनी जी और कैलाश जी की भी झोली हीरे की अंगूठी और महंगे कपड़ों से भर दी। उस समय कामनी जी की आंखों की चमक देखने लायक थी। आखिरकार उनके मन की मुराद पूरी हो रही थी। इतना बढ़िया रिश्ता खुद चलकर उनके दरवाजे तक आया और उन्हें माला माल कर गया। आरुष बाहर बगीचे में एक पेड़ के नीचे बेंच पर बैठा था। उसकी आंखें अभी भी लाल थी।
तभी पीछे से आकर किसी ने उसे टोका। अकेले में आंसू बहाने की आदत नहीं गई अब तक। आरुष जानता था कि पीछे उर्वी खड़ी है। उसका दिल तो किया कि उर्वी को गले लगाकर खूब रोए, खूब जोर जोर से रोए, पर अपने आप पर काबू पाते हुए वो पलटा और मुस्कुराते हुए बोला, कैसी हो? आपके इस सवाल का क्या जवाब दूं? सच बोलूँगी तो भी आप झूठ मानेंगे और झूठ मैं बोलती नहीं। उर्वी ने कटाक्ष भरे स्वर में कहा। आरुष ने एक नज़र उर्वी को देखा। उसकी उर्वी के हंसते खिलखिलाते चेहरे पर आज मासूमियत और गम की तस्वीर साफ दिखाई दे रही थी। वो पहले से और अधिक दुबली हो गई थी। अपनी सेहत का ध्यान नहीं रखती क्या? कितनी दुबली हो गई हो? आरुष ने कहा। उर्वी ने बात को पलटते हुए कहा, आज भी मेरी बात पर यकीन नहीं आया आरुष कि मेरे गले का सेट माँ जी के पास था। आरुष इस बारे में बात नहीं करना चाहता था। वो वहाँ से जाने लगा तो उर्वी ने उसका हाथ पकड़ उसे रोकते हुए कहा, कब तक सच्चाई से भागोगे आरुष? उस दिन भी मेरी बात नहीं सुनी थी, आज भी नहीं सुनना चाहती। आरुष ने मुड़कर उर्वी की आंखों में झांकते हुए कहा, किस किस की बातें सुनो उर्वी, थक गया हूँ सुन सुनकर, अब हिम्मत नहीं बची। हाँ, एक दुख हमेशा रहेगा कि मैंने तुम्हारी ज़िंदगी के बेहतरीन चार साल ख़राब किए हैं, वो वापस तो नहीं लौटा सकता, पर तुमसे एक गुजारिश है कि अब वो सब करो जिससे तुम्हें रोका गया था। अयान ने बताया कि तुमने फिर से एमबीए के एग्ज़ाम दिए हैं। मुझे पूरा यकीन है उर्वी कि तुम ज़रूर क्लियर करोगी और आईआईएमएस के पढ़ने का अपना सपना ज़रूर साकार करोगी। ऑल द बेस्ट. ये कहकर आरुष वहाँ से चला गया। उर्वी नम आँखों से उसे जाते हुए देखती रही। एक बार भी पलटकर आरुष ने उसको नहीं देखा। क्या सच में वो अपने जीवन में आगे बढ़ गया है? सोचती हुई उर्वी भी अंदर चल दी। अरे क्या बताऊं, कितना आलीशान बंगला था। तुम सब देखती तो देखती ही रह जाती। कामनी जी सगाई की फ़ोटो दिखाते हुए अपनी महिला मंडली पर अपना रोब झाड़ते हुए बोली, कामिनी इतने अमीर लोग हैं, ये तो इतना सिंपल क्यों कर रहे हैं सब कुछ? अजीब बात है, लड़की में कुछ गड़बड़ तो नहीं है ना? महिला मंडल की एक सदस्य बोली। कामनी जी को उसकी बात बिल्कुल पसंद नहीं आई। उन्होंने तुरंत अपनी होने वाली बहू का पक्ष लेते हुए कहा, लाखों में एक है मेरी होने वाली बहू, तुम सबकी बहुओं से ज़्यादा खूबसूरत और ऊंचे घराने की। वो तो लड़की को सोसागिरी से नफरत है, इसीलिए नहीं कर रहे धूमधाम से शादी। वकील है ना, थोड़ी अलग सोच है। बाकी लेन देन में कोई कसर नहीं छोड़ा है दीवान भाई साहब ने।
ये देखो, हमको भी हीरे की अंगूठी दी है। सोच समझ ले कामनी, बहू वकील है और वो भी डिवोर्स लॉयर, तेरी पटेगी उससे कि नहीं? एक ने कहा तो सब हंस पड़ी। कामनी जी अपना सा मुंह बनाकर रह गई। उनके जाने के बाद सारा दिन बड़बड़ाती रही कि सब जलती हैं मेरी शानो शौकत देखकर, खुद ऐसा घर ढूंढ नहीं पाई, इसीलिए जल रही हैं। अयान ये सब देख रहा था और मन ही मन मुस्कुरा रहा था, क्योंकि वो जानता था कि उसकी माँ ने घर में बहू को नहीं, सामत को दावत दी है। आखिरकार वो दिन भी आ गया जिसका कामनी जी को तो बेसब्री से इंतज़ार था। कोर्ट मैरिज की तारीख का दिन। वो तो ऐसे तैयार हुई थी जैसे उनकी शादी हो। अयान अपने परिवार के साथ मैरिज रजिस्ट्रार के दफ्तर पहुंच चुका था। सब दीवान परिवार का इंतज़ार कर रहे थे। तभी दीवान साहब बड़ी सी गाड़ी से उतरे, उनके पीछे और भी उतरी और अंत में अहाना पीले रंग के लहंगे में वो बहुत खूबसूरत लग रही थी। उसके खुले बाल अयान को हमेशा अपनी ओर आकर्षित करते थे। आज भी वो उनमें खो जाना चाहता था, पर उसे पूरा एहसास था कि वो ये शादी क्यों कर रहा है और साथ ही वो ये भी जानता था कि हाना और वो कभी साथ नहीं हो सकती, इसीलिए बेकार की बातें ना सोचकर काम की बात पर फोकस करना चाहिए। अहाना के पीछे दो नौकर भी थे जिनके हाथों में वरमाला और मिठाई के डिब्बे थे। मिठाई के डिब्बे देख कामनी जी के मुंह से पानी आने लगा, क्योंकि ये डिब्बे उनके पसंदीदा हलवाई की दुकान के थे, जो शहर की सबसे प्रसिद्ध और सबसे महंगी दुकान है। दोस्तों, इस कहानी के इस चैप्टर का एंड यहीं पे करती हूँ। कहानी अच्छी लगी हो तो आप लोगों को प्लीज़ जाते जाते लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए। आप लोग कहानी इतने प्यार से सुनते हैं लेकिन लाइक नहीं करते हैं, प्लीज़ आप लोग लाइक भी कर दिया करिए फ्रेंड्स।